राधे राधे दर्शकों, मैं आपके एस्ट्रोलॉजर आर के मिश्रा आपका स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल Graho ki chal में। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं वृश्चिक लव राशिफल साल 2025 कैसा रहने वाला है आप सभी के लिए। यदि आप मैरिड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का सामना कर रहे हैं, नो कॉन्टेक्ट की स्थिति में हैं या फिर आपके लाइफ में लव लाइफ में समस्या चल रही है तो कैसा रहने वाला है साल 2025, इसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो के दौरान देने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा। यदि आपके मन में कोई सवाल है ज्योतिष से जुड़ा हुआ, अपने love life, marriage life, career, business, job या फिर शिक्षा से जुड़ा हुआ, तो हमारे कमेंट बॉक्स में हैशटैग एस्ट्रो आर के मिश्रा लगाकर आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। साथ ही हमारे वीडियो में चल रहे नंबर पर संपर्क कर कर आप अपने प्रश्न जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। दर्शकों, ग्रहों के गोचर राशि परिवर्तन के आधार पर हम यह वीडियो बनाते हैं एवं आप तक भविष्यवाणी पहुंचाते हैं। साल 2025 में गुरु, शनि, राहु एवं केतु राशि परिवर्तन कर रहे हैं। यह चार ग्रहों की मुख्य भूमिका हमारे जीवन में रहती है, क्योंकि सबसे बड़े और सबसे भारी ग्रह हैं। सबसे ज्यादा समय के बाद राशि परिवर्तन करने वाले ग्रहों में भी यही चारों ग्रह हैं। राहु केतु 18 महीने बाद राशि परिवर्तन करते हैं, गुरु और शनि। साल 2025 में वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कुछ ऐसे पल लेकर आने वाले हैं जिससे आपके जीवन में परिवर्तन आएगा। तो बात करते हैं हम सबसे पहले उन जातकों की जो वृश्चिक राशि के हैं और सिंगल हैं। यदि आप वृश्चिक राशि के जातक हैं और सिंगल हैं तो गुरु का राशि परिवर्तन यह दिखाता है कि आपके लाइफ में कोई व्यक्ति आ सकता है। कुछ महीने में आपकी शादी भी उस व्यक्ति के साथ हो सकती है। किसी को लाइफ पार्टनर बनाना चाहते थे, पहले से पसंद करते थे, वन साइड लव में थे, तो उसके लिए भी साल 2025 बहुत अच्छा है। खास करके फरवरी, जून, अक्टूबर, यह तीन महीने ऐसे हैं जिसमें यदि आप किसी नए व्यक्ति के साथ जुड़ना चाहते हैं और वह व्यक्ति आपके लाइफ में आता है और आप उसके साथ लव लाइफ में जाते हैं तो शादी के योग भी बन सकते हैं। वन साइड लव भी टू साइड लव में बदल सकता है और विवाह के योग बन सकते हैं। बात करें हम अब उन जातकों की जो किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं, लव लाइफ में हैं, तो उन जातकों के लिए राहु के प्रभाव से साल 2025 तो बहुत ही बुरा गया है, किंतु राहु मई में राशि परिवर्तन करेंगे, जिससे आपके लव लाइफ में जितने भी प्रॉब्लम चल रहे थे, लड़ाई झगड़े, नो कांटेक्ट की स्थिति, बार बार ऑन ऑफ की स्थिति का सामना आपको करना पड़ रहा था, यह सारी चीजें समाप्त हो जाएगी। शनि की कृपा से प्रेम बढ़ जाएगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई बहुत ही अच्छा जाएगा। इस बीच में यदि आपका रिश्ता टूट रहा था वह भी संभल जाएगा। किसी के वजह से आपका लव लाइफ खराब हो रहा था वह भी वहां से साइड हो जाएंगे। यदि आप लव मैरिज करना चाहते थे तो साल 2025 में उसके लिए भी समय काफी अच्छा है। मई या जून के महीने में आपका लव मैरिज हो सकता है। घर वाले यदि नहीं मान रहे थे तो उनकी भी रजामंदी आपको मिल जाएगी। थोड़ा लड़ाई झगड़ा जून के महीने में हो सकता है, 7 जून से 28 जुलाई के बीच में संभावना है कि आप दोनों के बीच में थोड़ी बहुत तकरार हो जाए, किंतु 9 अक्टूबर से आपके लाइफ में सिर्फ और सिर्फ खुशियां ही खुशियां आएंगी और पूरा साल 2025 प्यार, रोमांस और खुशियों से भरा हुआ रहेगा। बात करें उन जातकों की जो नो कॉन्टेक्ट की स्थिति का सामना कर रहे हैं। यदि आप वृश्चिक राशि के जातक हैं और नो कॉन्टेक्ट की स्थिति का सामना कर रहे हैं तो साल 2025 में आपके लिए कष्ट ही कष्ट है। आपके पार्टनर आपके लाइफ में आएगा और जाएगा, किंतु वह सिर्फ आपके साथ टाइम पास करने के लिए आएगा, जिससे आपके मस्तिष्क पे गहरा प्रभाव पड़ेगा। साथ ही आप बार-बार उनके आने से कंफ्यूज हो जाएंगे कि आपके पार्टनर आपके साथ रहना चाहते हैं या नहीं। किंतु हम आपको यहाँ स्पष्ट कर दें कि वह पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आपके साथ टाइम पास के लिए आएंगे, अपने पार्टनर को छोड़कर आपके पास कुछ समय के लिए आएंगे और फिर जाएंगे। बात करें उन जातकों की जो वृश्चिक राशि के हैं और मैरिड हैं। मैरिड लाइफ में रह रहे लोगों के लिए समय मार्च से अप्रैल तक का 2025 का महीना लकी रहने वाला है। आप अपने पार्टनर के साथ कहीं शॉपिंग पे जा सकते हैं, लॉन्ग ड्राइव पे जा सकते हैं। यदि आप कोई वाहन खरीदने का सपना देख रहे थे तो वह भी सपना सच हो सकता है। बात करें उन जातकों की जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का सामना कर रहे हैं, उनके लिए समय बहुत खराब है। साल 2025 एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वालों को रुलाने वाला है। परिस्थिति इतनी खराब हो जाएगी कि हो सकता है आपके पार्टनर ही आपको किसी चीज में फंसा दें या फिर आपकी बेइज्जती और परेशानी का कारण आपका पार्टनर ही बने, ऐसी स्थिति आपको देखने को मिल सकता है। किंतु जिस समय आप परिस्थिति का सामना कर रहे होंगे, परेशान होंगे, उस समय आपके पार्टनर भी आपको छोड़ चुके होंगे और यह सबसे ज्यादा दुख की बात होगी आपके लिए। तो दर्शकों, ये थी हमारे द्वारा दी गई जानकारी वृश्चिक लव राशिफल साल 2025। कैसा लगा वीडियो, कैसी लगी आपको जानकारी, हमें जरूर बताइएगा। यदि आपके मन में सवाल है, आप कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, आपके मैरिड लाइफ में कोई समस्या चल रही है, अपने खराब ऊंच नीच अस्त ग्रहों का उपाय जानना चाहते हैं, तो हमारे वीडियो में चल रहे नंबर पर संपर्क कर कर आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तब तक विदा दीजिए अपने ज्योतिष मित्र आर के मिश्रा को। फिर आऊंगे कुछ नया कुछ अलग लेकर, जिससे आपके जीवन में परिवर्तन लाया जा सके। राधे राधे।